हमारे YouTube channel M changer two point zero पर आप सभी का स्वागत है। आज ये जो है UPBOARDCLASS-12BIOLOGY जो है ये क्लास ट्वेल्व का बायोलॉजी सब्जेक्ट का है, जो कि मैंने इसका पार्ट फर्स्ट पहले दिया है और ये PART-2 है। मतलब मैं एक सेट को तीन या चार पार्ट में करवाते हैं, करवाती हूँ। तो ये आपका दूसरा पार्ट है, ठीक है। पहला पार्ट आपका हो चुका है। ये सेट नंबर दो है 2020 का सेट नंबर दो, इसका कोड है तीन सौ अड़तालीस डब्ल्यू एच, ठीक है। आपको ये जो UNSOLVED PAPERS करवाया जा रहा है, ये आपके जो सिलेबस को कम किया गया है उसको ध्यान में रखकर करवाया जा रहा है। प्रैक्टिस सेट में अगर जो सिलेबस से बाहर वाले क्वेश्चन होते हैं तो उसकी जगह पे सिलेबस का क्वेश्चन रख दिया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। आ, इसके पहले तीसरे तक का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया था, आज हम चौथे के का से देखते हैं। तो चौथे का का है, हीमोफिलिक पिता तथा वाहक माता की संतानों में रोग की वंशागति किस प्रकार होती है। कह रहा है कि हीमोफिलिक पिता यानी कि जो पिता हैं वो क्या हैं, हीमोफीलिया से ग्रस्त हैं, हीमोफीलिया है उनको, तथा वाहक माता यानी कि जो माता है उसको, उनको हीमोफीलिया है नहीं, वो क्या है, हीमोफीलिया की वाहक हैं। माता की संतानों में यानी कि अगर हीमोफीलिया पिता हैं और वाहक माता हैं तो उनकी संतानों में इस रोग की वंशागति किस प्रकार होती है। तो देखिए किस प्रकार होती है। तो ये जो हीमोफीलिया है, हीमोफीलिया क्या है, यह एक एक्स लिंग संलग्न रोग है। जैसे हम आपको पहले समझा देते हैं, देखिए जैसे होता क्या है कि जैसे स्त्रियों में तेईस जोड़ी गुणसूत्र, देखिए तेईस जोड़ी गुणसूत्र स्त्रियों में भी होते हैं और तेईस जोड़ी गुणसूत्र यानी फी सॉरी एक मिनट, तेईस जोड़ी गुणसूत्र फीमेल में भी होते हैं और यही तेईस जोड़ी गुणसूत्र मेल में भी होते हैं, ठीक। लेकिन जो स्त्रियों में तेईस जोड़ी होता है वो बाईस जोड़ी गुणसूत्र जो होता है वो समान होता है, बाईस जोड़ी गुणसूत्र समान यानी ऑटोसोमल होते हैं, ठीक है। जबकि तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र जो होता है वो, वो भी एक्स एक्स ही होता है, लेकिन इस तेईसवें जो देखिए ये बाईस जोड़ी जो पूरा गुणसूत्र है ये एक्स एक्स होगा, ठीक है। ये क्या करता है, ये कायिक लक्षणों का निर्धारण करता है, कायिक यानी कि दैहिक लक्षणों का निर्धारण करता है। जबकि ये तेईसवां जोड़ी जो गुणसूत्र होता है इसे लिंग गुणसूत्र कहते हैं, ठीक। इसे क्या कहते हैं, लिंग गुणसूत्र कहते हैं।
जो कि पुरुषों में तेईस के तेईस जोड़ी गुणसूत्र एक्स एक्स ही होते हैं, इसलिए सॉरी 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 स्त्रियों में तेईस के तेईस जोड़ी गुणसूत्र एक्स एक्स ही होते हैं, जिसमें में से बाईस जोड़ी गुणसूत्र जो होता है वो कायिक लक्षणों का निर्धारण करता है, जबकि तेईसवां जोड़ी जो गुणसूत्र होता है वो लिंग निर्धारण का काम करता है, अर्थात उसे लिंग गुणसूत्र के नाम से भी हम जानते हैं। ठीक है, ये हो गया स्त्रियों में। अब पुरुषों में बता दें, जैसे पुरुषों में बाईस जोड़ी गुणसूत्र जो होता है, तेईस होता है सब मिला के, तो बाईस जोड़ी गुणसूत्र एक्स एक्स होता है। ये क्या करता है, ये दैहिक यानी कायिक लक्षणों का निर्धारण इसमें भी करता है। स्त्रियों में भी बाईस जोड़ी गुणसूत्र एक्स एक्स होता है, पुरुषों में भी बाईस जोड़ी गुणसूत्र एक्स एक्स होता है, जो कि कायिक लक्षणों का निर्धारण करता है। इनमें तेईसवां जोड़ी जो गुणसूत्र होता है वो एक्स वाई होता है, एक्स एक्स ना होकर के क्या होता है, एक्स वाई। ये तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र ये क्या कहलाता है, लिंग गुणसूत्र कहलाता है, अर्थात ये किसका निर्धारण करता है, लिंग का निर्धारण करता है। ठीक है, तो स्त्रियों में तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र भी लिंग गुणसूत्र है और पुरुषों में भी तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र है। तो पुरुषों में तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र जो लिंग गुणसूत्र होता है वो एक्स वाई होता है, जबकि स्त्रियों में क्या होता है, एक्स एक्स होता है। अब देखिए, इतना अगर आपको समझ में आया तो हम आपसे कह रहे हैं कि जो हीमोफीलिया रोग है वह एक क्या है, लिंग एक्स लिंग सहलग्न रोग है। ठीक है, यानी कि लिंग गुणसूत्रों पर अगर इसके जीन उपस्थित होते हैं तो यह रोग हो जाता है। तो देखिए ये एक्स है, एक्स संलग्न यानी कि केवल एक्स पर पाया जाता है। तो देखिए पुरुषों में एक ही एक्स है, लिंग गुणसूत्र में पुरुषों में केवल एक ही एक्स है, एक वाई है। तो इसलिए अगर पुरुष के केवल एक गुणसूत्र पर यच यानी हीमोफीलिया रोग का जीन है तो यह पुरुष क्या कहलाएगा, रोगी कहलाएगा। यह पुरुष हीमोफीलिया का रोगी कहलाएगा, क्योंकि इसके पास केवल एक गुणसूत्र है यक्स, और उस यक्स पर यह हीमोफीलिया का जीन यानी हीमोफीलिया के रोग का लक्षण होगा। ठीक है, जबकि स्त्रियों में, जबकि स्त्रियों में एक्स एक्स दो लिंग, लिंग गुणसूत्र में दोनों एक्स एक्स होता है, तो जब स्त्रियों में दोनों यक्स पर यच यच यानी दोनों गुणसूत्रों पर जब हीमोफीलिया के रोग के लक्षण जीन जो उपस्थित हैं, अगर दोनों यक्स पर हैं तभी यह स्त्री रोगी कहलाएगी, तभी यह स्त्री हीमोफीलिया की रोगी कहलाएगी। अगर दोनों पे है तो, अगर किसी केवल एक पे है तो वह रोगी नहीं कहलाएगी, वह वाहक का काम करेगी यानी कैरियर का काम करेगी। ठीक है, तो उसे हम वाहक स्त्री कहते हैं। तो अगर आपको इतना समझ में आया है तो आप प्रश्न को समझ जाएँगे अच्छे तरीके से। तो देखिए प्रश्न में तो यही कह रहा था कि हीमोफिलिक पिता यानी कि जो पिता है वो कैसा है, हीमोफिलिक पिता यानी कि ये ऐसे हैं, हीमोफिलिक पिता यानी कि इनको हीमोफीलिया है, ये हीमोफीलिया से ग्रसित हैं। जबकि माता क्या है, वाहक, यानी कि माता के केवल एक जीन पर हीमोफीलिया का रोग का लक्षण है, तो ये वाहक है और ये क्या है, रोगी हैं। ठीक है, अब इनकी संतानों में इस रोग की वंशागति किस प्रकार होगी, चलिए देखते हैं। तो हीमोफीलिया क्या है, हीमोफीलिया, हीमोफीलिया एक मिनट, हीमोफीलिया एक एक्स लिंग सहलग्न रोग है। इसका अप्रभावी जीन एक्स लिंग गुणसूत्र पर ही उपस्थित होता है। किस पर उपस्थित होता है? एक्स लिंग गुणसूत्र पर उपस्थित होता है। पुरुष में इसका युग्म विकल्पी अनुपस्थित होने के कारण अप्रभावी जीन की उपस्थिति से ही क्या हो जाता है, हीमोफीलिया रोग के लक्षण प्रकट हो जाते हैं, क्योंकि पुरुष में उसका जो युग्म विकल्पी लक्षण उसमें उपस्थित नहीं होता है, इसीलिए उसमें क्या होता है, केवल एक्स गुणसूत्र पर ही उसके जीन होने से उस व्यक्ति को हीमोफीलिया रोग हो जाता है, यानी कि उसमें हीमोफीलिया रोग के लक्षण प्रकट हो जाते हैं। जबकि स्त्रियों में, स्त्रियों में इस रोग के लक्षण, स्त्रियों में इस रोग के लक्षण उसी अवस्था में प्रकट होते हैं जब लिंग गुणसूत्र रोग के जीन के लिए समयुग्मकी हो, यानी कि दोनों समयुग्मकी यानी कि इसके दोनों युग्मक क्या हो, समान हो और दोनों पर ही क्या हो, हीमोफीलिया रोग के लक्षण हो। तो हीमोफीलिया का एक जीन, हीमोफीलिया का जीन एक गुणसूत्र पर उपस्थित होने से स्त्रियाँ रोग की क्या करती हैं, वाहक होती हैं। अगर एक पे स्थित होगा तो वाहक होंगी। अतः ऐसे माता पिता का संतानों में पच्चीस प्रतिशत पुत्र, ऐसे माता पिता की संतानों में पच्चीस प्रतिशत पुत्र जो होंगे वो हीमोफिलिक होंगे, पच्चीस प्रतिशत पुत्र समान होंगे, पच्चीस प्रतिशत पुत्रियाँ हीमोफिलिक होंगी और पच्चीस प्रतिशत पुत्री जो होंगी वो कैसी होंगी, वाहक होंगी। चलिए देखते हैं। देखिए जैसे यहाँ पर हीमोफिलिक नर यानी कि मान लीजिए ये हीमोफिलिक नर हैं, तो यानी कि ये क्या है, ये पिताजी हैं, ठीक है, ये पिताजी हैं, ये माताजी हैं, ठीक। तो पिताजी क्योंकि हीमोफीलिया से ग्रसित है तो इनके एक पे है, तो यानी कि ये हीमोफीलिया और ये वाहक, तो इनके दोनों का युग्मक। अब देखिए इन युग्मक का हम क्या करा देंगे, क्रॉस करा देंगे। तो देखिए जब यक्स का, इस वाले यक्स का जब इससे हम गुणा कराएँगे, यानी कि जब इससे संकरण कराएँगे तो यानी कि जब इसमें फर्टिलाइजेशन होगा, जब इनमें निषेचन की प्रक्रिया होगी, तो निषेचन की प्रक्रिया में क्या होता है, एक गुणसूत्र माता पिता से और एक गुणसूत्र माता से आकर के मिलता है, तब टू एन बनता है। तो एक गुणसूत्र माता से एक गुणसूत्र पिता से आए, तो यहाँ पर इस पे भी एच है, इस पे भी एच है, तो यक्स एक्स एक्स मतलब एक्स एक्स हो गया और दोनों पे एच है तो दोनों पे एच हम कर देंगे, ठीक, यानी दोनों एच का मतलब हीमोफीलिया।
अब देखिए इसका एक बार इससे कराएं, एक बार इसका हम इससे कराएं, अब इसका हम इससे कराएंगे, ठीक। तो जब इसका देखिए, अब इसका हम किससे करा रहे हैं, इस वाले एक्स से, तो इस वाले एक्स पे एक था तो यहाँ लिखे, इस पर नहीं था, इस पर नहीं लिखे, ठीक। अब इस वाई का हम किससे कराएंगे, इस वाई का हम फिर इस एक्स से कराएंगे। इस वाई का देखिए ये वाला वाई जो है पहले इस वाले एक्स से करा दिए, कोई बात नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, ये वाई था ये एक्स, तो एक्स वाई हो जाएगा, क्योंकि वाई पर भी नहीं है इस पर भी नहीं है, तो एक्स वाई हो गया। फिर इस वाले वाई का इस वाले एक्स से जब करा रहे हैं तो क्या मिल रहा है, एक्स, क्योंकि इस पर था ना, तो एक्स एच यानी हीमोफीलिया इस पर हो गया और वाई। तो देखिए पच एक्स एक्स है या दोनों पर है, तो इनकी जो पुत्री पच्चीस प्रतिशत पुत्री जो होगी वो हीमोफीलिया से ग्रसित होगी, यानी कि जब दोनों पर रहेगा तभी स्त्री रोगी कहलाएगी। तो पच्चीस प्रतिशत पुत्री जो होगी वो क्या होगी, हीमोफीलिया रोग उसको रहेगा। पच्चीस प्रतिशत जो स्त्री लड़की उनकी रहेगी, डॉटर यानी जो सन रहेगी उनकी, वो वाहक होगी, क्योंकि इसके केवल एक पर है। जबकि पुरुष में अगर पुत्र को देखें, उसके सन को देखें, तो एक पुत्र उसका जो होगा यानी कि पच्चीस प्रतिशत उसके पुत्र समान होने की संभावना है और पच्चीस प्रतिशत पुत्र के रोगी होने की संभावना है, हीमोफिलिक पुत्र। तो ये क्या होता है, ये युग्मक होता है और ये इसे हम पैतृक पीढ़ी कहते हैं। और ये जो प्राप्त होता है वो एफ वन पीढ़ी यानी एफ वन जनरेशन होता है, ठीक। तो इसका फिनोटाइप अनुपात कितना आएगा, पच्चीस प्रतिशत पुत्र सामान यानी एक्स वाई, पच्चीस प्रतिशत पुत्र हीमोफिलिक यानी एक्स के ऊपर एच वाई, पच्चीस प्रतिशत पुत्री हीमोफिलिक और पच्चीस प्रतिशत पुत्री वाहक। इसका यही उत्तर होगा, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है निम्नलिखित शब्दों को उपयुक्त उदाहरण सहित समझाइए। निम्नलिखित शब्दों को उपयुक्त उदाहरण सहित समझाइए। पहला है प्रभाविता का नियम, दूसरा है अपूर्ण प्रभाविता का नियम। तो आप जानते हैं कि प्रभाविता का नियम किसने दिया था, मेंडल ने। मेंडल ने तीन नियम दिए थे, प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम। तो जो मेंडल का पहला नियम है क्या है, वह प्रभाविता का नियम है। तो मेंडल का प्रभाविता का नियम, तो मेंडल के प्रभाविता का नियम क्या है कि जब दो विपरीत लक्षणों वाले पौधों के बीच आपस में क्रॉस कराते हैं तो एफ वन पीढ़ी में वही लक्षण दिखाई देते हैं जो प्रभावी होते हैं। इसे ही मेंडल ने प्रभाविता का नियम कहा है। जो लक्षण दिखाई नहीं देते वे क्या कहलाते हैं, वे अप्रभावी लक्षण कहलाते हैं। देखिए दो विपरीत, ठीक है, जब दो विपरीत लक्षणों वाले, तो यहाँ पर देखिए हम दो विपरीत लक्षण लिए हैं, देखिए दो जोड़ी मतलब एक जोड़ी ये है, एक जोड़ी ये है, दोनों अगर ये शुद्ध लंबा है तो ये शुद्ध बौना है, यानी एक दूसरे के क्या है, विपरीत। तब जब दो विपरीत यानी दो विपरीत जोड़े वाले लक्षणों के बीच में आपस में जब हम क्या कराते हैं, क्रॉस कराते हैं, तो F1 पीढ़ी में वही लक्षण दिखाई देता है जो क्या होता है, प्रभावी होता है। F1 पीढ़ी में कौन सा लक्षण दिखाई देगा, वही लक्षण दिखाई देगा जो क्या होगा, प्रभावी होगा। यानी कि जब capital T capital T small T small T यानी शुद्ध लंबा का हम शुद्ध बौने पौधे में जब क्रॉस कराएँगे तो देखिए मान लीजिए, देखिए यहाँ पर भी कैपिटल टी कैपिटल टी है, यहाँ पर भी स्मॉल टी स्मॉल टी, दोनों सेम है, तो हम केवल एक ही का करा लें, वही चीज़ बार बार आएगा। तो अगर हम कैपिटल टी का जब स्मॉल टी से कराते हैं संकरण तो कैपिटल टी स्मॉल टी प्राप्त होता है। अब देखिए ये क्या है, ये पेरेंटल जनरेशन है, ठीक। ये क्या है, एफ वन पीढ़ी यानी कि फर्स्ट जनरेशन। अब देखिए इसमें क्या होगा कि हमारे कहने का मतलब ये है, एक एग्जाम्पल कि जो सबसे अधिक प्रभावशाली होता है वो अप्रभावशाली वाले के लक्षण को क्या कर देता है, दबा देता है। तो जो दिखाई देगा लक्षण वो प्रभावशाली होगा, जो दिखाई नहीं देगा वो अप्रभावशाली। तो इसमें देखिए जैसे ये लंबा है, ये बौना है, ठीक। अब ये जो पौधा इन दोनों से मिलकर के बना हुआ है वो बौना नहीं रहेगा, वो भी क्या रहेगा, लंबा रहेगा, लेकिन वो शुद्ध रूप से लंबा नहीं रहेगा। शुद्ध लंबा जब होता तो कैपिटल टी कैपिटल टी होता। ये कैपिटल टी स्मॉल टी यानी संकरित लंबा है, ठीक। तो क्योंकि जो कैपिटल टी है उसने स्मॉल टी के लक्षण को क्या कर दिया, दबा दिया, यानी कि ये जो लंबापन है वो प्रभावशाली है और बौना क्या है, अप्रभावशाली। तो लंबेपन ने बौनेपन के लक्षण को छिपा दिया, तो एफ वन पीढ़ी में वही लक्षण दिखाई देंगे जो क्या होंगे, प्रभावी होंगे। तो इसे ही मेंडल ने प्रभाविता का नियम कहा। और जो लक्षण दिखाई नहीं देते हैं वे क्या होते हैं, अप्रभावशाली होते हैं, ठीक है। तो ये आपका मेंडल का प्रभाविता का नियम है। दूसरा क्या है, अपूर्ण प्रभाविता। दोनों पर आपको टिप्पणी लिखनी थी या दोनों के बारे में लिखना था। तो दूसरा क्या था, अपूर्ण प्रभाविता। तो देखिए लिखा है अपूर्ण प्रभाविता, लिखा है कि कुछ पेड़ पादपों व जंतुओं में एफ वन पीढ़ी की संतति में कोई भी लक्षण पूर्णतः प्रभावित नहीं होता है या मध्यवर्ती होता है, इसे अपूर्ण प्रभाविता कहते हैं। मतलब कि पूर्ण रूप से वो स्पष्ट नहीं होता है। जैसे कि कॉरेंस नाम के वैज्ञानिक थे, कॉरेंस ने गुलाबास यानी कॉरेंस ने गुलाबास यानी मीराबलस जलापा में देखा कि गुलाबास का बॉटनिकल नेम क्या है, मीराबलस जलापा में देखा कि लाल फूल वाले पादप को जब सफ़ेद फूल वाले पादप से क्रॉस कराने पर गुलाबी फूल वाले पादप उत्पन्न होते हैं और ये एफ टू पीढ़ी में एक अनुपाते दो अनुपाते एक का लक्षण प्रारूप और जीन प्रारूप अनुपात दर्शाते हैं। अब देखिए, जैसे इन्होंने परिभाषा में क्या कहा है कि अपूर्ण प्रभाविता का मतलब क्या हो, पूर्ण रूप से प्रभावी नहीं होता, वह कुछ अलग आता है। तो देखिए, इसे कुछ पेड़ पादपों व जंतुओं में जब एफ वन पीढ़ी में संतति में कोई भी लक्षण पूर्णतः प्रभावित नहीं होता, अर्थात मध्यवर्ती होता है, दोनों के बीच का होता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि काला है तो केवल काला ही रहेगा, सफ़ेद है तो या तो केवल केवल काला ही हो या केवल सफ़ेद ही हो, दोनों के बीच का कुछ होगा। तो देखते हैं इन्होंने किसमें कराया था, गुलाबास यानी कि मिराबिलिस जलापा नामक पुष्प में कराया। तो देखते हैं क्या मिला। तो इन्होंने क्या किया कि एक लाल पुष्प लिया, शुद्ध लाल यानी कैपिटल आर कैपिटल आर, और एक सफ़ेद लिया। लाल का विपरीत क्या होता है, सफ़ेद, तो एक सफ़ेद लिया जिसका विपरीत क्या होगा, स्मॉल आर स्मॉल आर. जब इन दोनों में इन्होंने क्या कराया, एफ वन पीढ़ी में जब इन्होंने संकरण कराया तो इन्हें, सॉरी, जब इन्होंने संकरण कराया इन दोनों के युग्मक का, तो इन्हें एफ वन पीढ़ी में कैपिटल आर स्मॉल आर प्राप्त हुआ, यानी कि गुलाबी पुष्प प्राप्त हुआ। ना ही इनको लाल प्राप्त हुआ, ना ही इनको सफ़ेद, यानी कि दोनों के बीच यानी मध्यवर्ती लक्षण इनको प्राप्त हुआ, ठीक है। तो जो इनको एफ वन पीढ़ी में जो लक्षण प्राप्त हुआ उन्हीं में इन्होंने क्या करा दिया, स्वपरागण करा दिया। स्वपरागण का मतलब सेल्फ पॉलिनेशन। एफ वन पीढ़ी से प्राप्त लक्षणों को इन्होंने क्या करा दिया, स्वपरागण। देखिए तो एफ वन पीढ़ी में कैपिटल आर स्मॉल आर मिला था ना, तो कैपिटल आर स्मॉल आर का फिर से कैपिटल आर स्मॉल आर में क्या करा दिया, स्वपरागण करा दिया। तो जब कैपिटल आर का गुणा कैपिटल आर में करेंगे तो क्या आएगा, कैपिटल आर कैपिटल आर, फिर इस कैपिटल आर का गुणा स्मॉल आर से करेंगे तो कैपिटल आर स्मॉल आर, फिर इस स्मॉल आर का गुणा जब इस कैपिटल आर से करेंगे तो कैपिटल आर स्मॉल आर, फिर इस स्मॉल आर का गुणा स्मॉल आर से करेंगे तो स्मॉल आर स्मॉल आर, यानी कि एफ टू पीढ़ी में इनको क्या लक्षण मिलेगा, एक लाल मिलेगा, दो जो है गुलाबी रंग का और एक सफ़ेद। तो एफ टू पीढ़ी में लक्षणों का अनुपात लाल अनुपात गुलाबी अनुपात सफ़ेद, यानी एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में प्राप्त होगा। इनका ये जीनोटाइप लक्षण होगा। और अगर फिनोटाइप में देखें तो फिनोटाइप में देखिए लाल ये है, इसको भी हम गुलाबी को भी लाल में ला सकते हैं, तो इसलिए तीन लाल हो जाएगा और एक सफ़ेद, तो ये फिनोटाइप लक्षण है। और ये क्या हो जाएगा, एक अनुपात दो अनुपात एक, ये आपका जीनोटाइप लक्षण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, डीएनए व आरएनए में अंतर कीजिए। डीएनए व आरएनए में अंतर कीजिए। तो डीएनए, डीएनए का पूरा नाम हमने आपको पहले भी बताया है कि डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है।
आरएनए का पूरा नाम राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। तो चलिए पहला अंतर देखते हैं कि डीएनए में पहला अंतर क्या है कि यह पॉली, यह दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है, जबकि आरएनए क्या होता है, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना बना होता है। दूसरा अंतर क्या है कि इसमें पिरिमिडीन बेस, इसमें जो नाइट्रोजनी क्षारक होता है, उसमें जो पिरिमिडीन बेस होता है उसमें क्या पाया जाता है, थायमीन पाया जाता है, जबकि इसमें ये आरएनए में थायमीन के स्थान पर क्या होता है, यूरेसिल होता है। इसमें देखिए दो नाइट्रोजनी क्षारक होते हैं, प्यूरिन और पिरिमिडीन। तो प्यूरिन में एडिनिन, ग्वानिन और पिरिमिडीन में थायमीन, साइटोसिन होता है। तो इसमें भी क्या होता है, एडिनिन, ग्वानिन होता है प्यूरिन में, लेकिन पिरिमिडीन में थायमीन के स्थान पर क्या हो जाता है, यूरेसिल हो जाता है। तीसरा अंतर आपका क्या है कि डीएनए में क्या होती है, डीऑक्सी राइबोज शर्करा होती है, जबकि आरएनए में क्या होती है, राइबोज शर्करा होती है। चौथा अंतर क्या है कि कोशिका की समस्त क्रियाओं पर नियंत्रण और नियमन रखता है या अनुवांशिक होता है। जो डीएनए होता है, डीएनए कोशिका की समस्त क्रियाओं पर नियंत्रण और नियमन रखता है और यह क्या होता है, अनुवांशिक होता है। जबकि आरएनए, जबकि आरएनए जो होता है, जबकि आरएनए क्या करता है, प्रोटीन संश्लेषण द्वारा लक्षणों के निर्धारण में सहायता करता है और यह प्रायः अनुवांशिक नहीं होता है, अनुवांशिक नहीं होता है, जबकि डीएनए क्या होता है, अनुवांशिक होता है। पांचवा क्या है कि यह मुख्यतः केंद्रक में गुणसूत्र पाया जाता है, सूक्ष्म मात्रा में हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है डीएनए। जबकि आरएनए जो होता है वो कोशिका द्रव, केंद्रक, केंद्रिका, राइबोसोम में भी पाया जाता है, गुणसूत्र में बहुत कम मात्रा में यह उपस्थित होता है। अगला है इसमें छठवां कि स्वयं द्विगुणित होता है, यानी कि डीएनए में द्विगुणित होने की क्षमता होती है, जबकि डीएनए से अनुलेखन द्वारा ये बनता है। आरएनए में जो क्या होता है, डीएनए के अनुलेखन यानी ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा ये बनता है। तो ये आपका अंतर हो गया। अगला क्वेश्चन है, पुनर्योगज डीएनए तकनीक क्या है? इस तकनीक द्वारा इंसुलिन उत्पादन विधि का वर्णन कीजिए। पुनर्योगज डीएनए तकनीक क्या है? इस तकनीक द्वारा इंसुलिन उत्पादन विधि का वर्णन कीजिए। तो पुनर्योगज डीएनए तकनीक किसे कहते हैं? सबसे पहले हम ये देखते हैं। तो पुनर्योगज डीएनए तकनीक, जिसे बोलचाल की भाषा में जेने, जेनेटिक इंजीनियरिंग कहा जाता है, जो किसी जीव में आनुवंशिक फेरबदल से संबंधित है। इसके द्वारा जेनेटिक इंजीनियरिंग से बने जीवों, उत्पादों, सेवाओं का मानव कल्याण में प्रयोग सफल हुआ है। उदाहरण के लिए जैसे चिकित्सा के क्षेत्र में आनुवंशिक रूपांतरित जीवों के प्रयोग से इंसुलिन व अन्य महत्वपूर्ण औषधियों, टीकों आदि का निर्माण, जीन चिकित्सा आदि जैसे पुनर्योगज। पुनर्योगज का मतलब पुनः निर्माण करना, पुनः किसी चीज़ को बनाकर निर्माण करना, वही क्या होता है पुनर्योगज। तो कह रहा है ना कि पुनर्योगज डीएनए तकनीक, जिसे बोलचाल की भाषा में क्या कहा जाता है, जेनेटिक इंजीनियरिंग कहा जाता है, जो किसी जीव में अनुवांशिक फेरबदल से संबंधित है। इसके द्वारा मतलब कि जो भी इसके द्वारा जो किया जाता है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग से चाहे जीव हैं या उत्पाद हैं या सेवा, उसका मानव कल्याण में इसका प्रयोग करना क्या हुआ है, सफल हुआ है। तो इस तरीके से विभिन्न प्रकार के इंसुलिन से अन्य महत्वपूर्ण औषधियों, टीकों आदि का निर्माण जीन चिकित्सा के अंतर्गत किया जाता है। तो देखते हैं पुनर्योगज डीएनए तकनीक द्वारा इंसुलिन उत्पादन विधि, कैसे इसका उत्पादन किया गया। तो देखिए इंसुलिन क्या है, इंसुलिन एक प्रोटीन हार्मोन है। तो पहले मधुमेह रोगियों के उपचार हेतु तो इंसुलिन को बूचड़ खाने में मर जाने वाले जानवरों, गाय, भैंस, बकरी व सुअर आदि से प्राप्त किया जाता है। तो कह रहा है इंसुलिन क्या है, इंसुलिन एक प्रोटीन हार्मोन है। पहले इसमें क्या होता है कि मधुमेह रोगियों के, जो कि मधुमेह रोगियों के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है, तो पहले इंसुलिन को किससे प्राप्त किया जाता है कि इंसुलिन को बूचड़ खाने, ठीक है, बूचड़ खाने में मारे जाने वाले जानवरों जैसे गाय, भैंस, बकरी, सुअर आदि से प्राप्त किया जाता है। इस इंसुलिन के क्या थे, कुछ दुष्प्रभाव भी थे, जैसे यह मनुष्य में एलर्जी व अन्य प्रतिरक्षी प्रतिक्रिया को उत्पन्न कर देती थी, इससे कभी-कभी संक्रमण भी हो जाता था, साथ ही यह अनैतिक कृत्य भी था, ठीक है, तो इसलिए इसका प्रयोग करना थोड़ा सही नहीं था। तो बाद में क्या हुआ कि पुनर्योगज डीएनए तकनीक से बनी इंसुलिन ने इन सभी समस्याओं का एक हल प्रस्तुत कर दिया। पहले बूचड़ खाने में जो जंतु मर जाते थे, उनके मरे हुए जंतुओं से इंसुलिन हार्मोन का निर्माण किया जाता था, जो कि बहुत ज़्यादा सही नहीं था। उससे कई प्रकार के संक्रमण, इन्फेक्शन भी हो जाते थे लोगों को। तो उस समस्या को समाप्त करने के लिए पुनर्योगज डीएनए तकनीक से इसका हल निकाला गया। तो इसमें होता क्या है कि देखिए, इसमें ह्यूमन डीएनए यानी कि जो मनुष्य का डीएनए होता है, उस मनुष्य के डीएनए से उसके प्लाज्मिड में क्या होता है, जो बैक्टीरिया वगैरह जैसे कि इस रिसेचिया इकोलाई, जो इकोलाई जो ये जीवाणु है, उसका मतलब जैसे कई जीवाणु में इसको प्रवेश करा करके किया किया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे एक होता है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, ठीक है, एक होता है restriction enzyme, endonuclease restriction enzyme जो होता है वो डीएनए को तोड़ने का काम करता है, उसे रासायनिक चाकू भी कहा जाता है। एंडोन्यूक्लियस रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को रासायनिक चाकू के नाम से भी जाना जाता है। ये डीएनए खंडों को तोड़ने का काम करता है, जबकि डीएनए खंडे को तोड़ करके उसमें उस हार्मोन को प्रवेश करा करके फिर उसको जोड़ना पड़ता है। तो जोड़ने के लिए किस एंजाइम का प्रयोग किया जा रहा है? डीएनए लाइगेज। तो जोड़ने के लिए लाइगेज एंजाइम, जबकि तोड़ने के लिए डीएनए खंडों को तोड़ने के लिए रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का प्रयोग किया जाता है। तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम क्लीवेज डीएनए यानी कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के माध्यम से डीएनए को खंडित किया जाता है। फिर DNA ligase seals human gene and plasmid, फिर डीएनए यानी कि लाइगेज के माध्यम से, लाइगेज एंजाइम के माध्यम से डीएनए को क्या किया जाता है, फिर से सील किया जाता है। ह्यूमन यानी मनुष्य के जीन को और प्लाज्मिड को क्या किया जाता है, सील किया जाता है। किसके द्वारा? लाइगेज के द्वारा। तोड़ा किसके द्वारा जाता है? रिस्ट्रिक्शन के द्वारा। तो इसे रासायनिक चाकू भी कहा जाता है। फिर उसके बाद में क्या प्राप्त होता है? रिकॉम्बिनेंट डीएनए यानी पुनर्संयोजित डीएनए हमको प्राप्त होता है और उस पुनर्संयोजित डीएनए को host cell take up recombinant plasmid, फिर उस उस जो जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए यानी जो पुनर्संयोजित डीएनए हमको मिला हुआ है ये, उस डीएनए को हम उस होस्ट के शरीर में क्या कर देते हैं, प्रवेश करा देते हैं। और प्रवेश कराने के बाद में जीन में उसके क्या बन जाते हैं, क्लोन बन जाते हैं। यानी क्लोन का मतलब क्या होता है, उसका हूबहू रूप तैयार हो जाना। तो उसके कई हूबहू रूप तैयार हो जाते हैं, ठीक है, जिससे कि इंसुलिन हार्मोन का स्राव होता है। तो इस तरीके से इस विधि का प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं कि मानव मानव कोशिका से इंसुलिन जीन प्राप्त करके इसे प्लाज्मिड से जोड़कर पुनर्योगेश डीएनए बनाया जाता है। इस पुनर्योगेश डीएनए को जीवाणु में प्रवेश कराकर इस जीन की अनेक प्रतियां प्राप्त की जाती है। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? जीन क्लोनिंग कहलाती है। अभी हमने ऊपर बताया आपको। तो जीन की इन प्रतियों की सहायता से इंसुलिन का औद्योगिक संश्लेषण किया जाता है। मानव इंसुलिन अनुवांशिक प्रौद्योगिकी के द्वारा तैयार किया जाता है। इंसुलिन दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है, श्रृंखला ए व श्रृंखला बी, जो आपस में किस बंध के द्वारा जुड़ी होती हैं? डाइसल्फाइड बंधों द्वारा जुड़ी होती हैं। मानव में जो इंसुलिन में प्राक हार्मोन संश्लेषित होता है, जिसे पेप्टाइड सी, जिसमें क्या होता है, पेप्टाइड सी होता है। यह पेप्टाइड सी परिपक्वन इंसुलिन में नहीं पाया जाता है या परिपक्वता के समय इंसुलिन से।
पृथक हो जाता है। तो सन उन्नीस सौ तिरासी में मानव इंसुलिन की श्रृंखला ए और बी के अनुरूप दो डीएनए अनुक्रमों को तैयार किया गया, जिसे ई कोलाई सेचिया इसका नाम थोड़ा हम कंफ्यूज हैं तो ई कोलाई साल्ट में इसको बोलते हैं कि प्लाज्मिड में प्रवेश कराकर इंसुलिन श्रृंखलाओं का उत्पादन किया गया। इन अलग अलग निर्मित श्रृंखलाओं ए और बी को निकाल करके डाइसल्फाइड बंध द्वारा आपस में संयोजित कर मानव इंसुलिन को तैयार किया गया। तो सबसे पहले अमेरिका की एली लिली, अमेरिका की एली लिली कंपनी ने पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में इस प्रकार का मानव इंसुलिन ह्यूमुलिन प्राप्त किया था, ठीक है। विभिन्न प्रकार के जैसे चिकित्सीय उपचार हेतु पुनर्योज पुनर्योगज प्रोटीन्स हैं, जैसे कुछ आप याद कर लीजिएगा, जैसे इंटरफेरांस, तो इसका प्रयोग विषाणु संक्रमण व कैंसर रोगों के उपचार में किया जाता है। रिलैक्सिन का प्रयोग सरल प्रसव हेतु किया जाता है। इंटर इंटररिलेशन टू का प्रयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है। प्लाज्मिनोजन ऊतक वर्धक का प्रयोग रुधिर वाहिनियों में रुधिर जमाव को कम करने में किया जाता है। टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर का प्रयोग मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन यानी हृदय पेशी रोग या हृदयाघात के उपचार में किया जाता है। और अल्फा ग्लैक्टोसाइड्स ए का प्रयोग किसमें किया जाता है? एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी में। और मानव वृद्धि हार्मोन का प्रयोग बौनेपन बौनेपन के उपचार में। और यूरोगैस्ट्रोन का प्रयोग घाव भरने हेतु किया जाता है, जबकि मानव इंसुलिन यानी ह्यूमुलिन का प्रयोग मधुमेह के उपचार में और एरिथ्रोपोइटिन में रुधिरहीनता के उपचार में किया जाता है। तो ये आपका पूरा है, इसमें से आप सब मत याद कीजिएगा, तीन चार याद कर लीजिएगा, मतलब तीन चार लिखना जरूरी होगा। अगला है आपका पारजीनी यानी ट्रांसजेनिक जंतु क्या है, इसका उत्पादन क्यों किया जाता है, मानव के लिए इसकी उपयोगिता का संक्षेप में वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन आपके पहले वाले सेट में भी था, लेकिन फिर भी हमने यहाँ पर कर दिया है, इसको आप सभी देख लीजिएगा। ये पहले वाले सेट में इस क्वेश्चन को कराया गया है आपको, ठीक है। चलिए हम बता देते हैं, जब है तो बता देते हैं। तो पारजीनी का मतलब क्या होता है? ट्रांसजेनिक, ठीक है। पारजीनी जंतु यानी ट्रांसजेनिक जंतु, यानी कि ऐसे जंतु जिन्हें उनके अनुवांशिक संगठन में अनुवांशिक अभियांत्रिकी द्वारा हेर फेर या परिवर्तित करके विकसित किया गया है। अर्थात वे जंतु जो विजातीय या बाह्य जीन युक्त होते हैं वे क्या कहलाते हैं? पारजीनी या ट्रांसजेनिक या अनुवांशिक रूप से रूपांतरित जंतु कहलाते हैं। तो पारजीनी जंतुओं के कुछ महत्वपूर्ण लाभ हैं, जैसे सामान्य शरीर क्रिया व विकास में, रोगों के अध्ययन में, जैविक उत्पाद में, टीका एवं रासायनिक सुरक्षा परीक्षण आदि में। इसके पहले भी आपको ये क्वेश्चन कराया गया है, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका क्या है?
खा है, यानी कि पांचवे का खा। तो उपयुक्त चित्र की सहायता से लॉजिस्टिक्स समिष्ट वृद्धि चक्र का वर्णन कीजिए। तो देखिए, प्रत्येक जात की वृद्धि लाक्षणिक प्रतिरूप के साथ बढ़ती है। इन लाक्षणिक प्रतिरूपों को ही वृद्धि चक्र कहते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है, ये आपके सबसे लास्ट चैप्टर का है। उपयुक्त चित्र की सहायता से लॉजिस्टिक समृद्ध वृद्धि चक्र का वर्णन कीजिए। अभी आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो प्रत्येक जात की वृद्धि लाक्षणिक प्रतिरूप के साथ बढ़ती है, ठीक है, सही है कि इन लाक्षणिक प्रतिरूपों को ही क्या कहते हैं, वृद्धि चक्र कहते हैं। और इस चक्र को दो मौलिक रूप होते हैं, यस वक्र या और जे वक्र, दो होते हैं। तो पहला हम पढ़ते हैं एस वक्र या इसे हम सिग्माइड वक्र के नाम से भी जानते हैं। तो प्रकृति में किसी भी प्रजाति के पास जब सीमित संसाधन होते हैं, इस कारण तब जीवों में प्रतिस्पर्धा होती है। जब सीमित संसाधन होंगे तब जीवों में क्या होगी, प्रतिस्पर्धा होगी। तो ऐसी समिष्ट में ऐसी समिष्ट में प्रारंभ में धीमी गति से शीघ्र ही तीव्र गति से व अंत में प्रतिस्पर्धा या सीमित संसाधनों के कारण स्थिर वृद्धि देखने को मिलती है। इस कारण ऐसी समिष्ट में एस आकार का वक्र प्राप्त होता है। ऐसी वृद्धि को संभार तंत्र या समिष्ट वृद्धि या लॉजिस्टिक ग्रोथ भी कहा जाता है, ठीक है। इसकी विभिन्न प्रवस्थाएं हैं, तो देखते हैं पहली इसकी प्रवस्था को देखिए। पहली प्रवस्था है प्रारंभिक या इसे लैग अवस्था भी कहते हैं। तो देखिए इसमें क्या होता है कि इस समय में जीव अपने आप को वातावरण के अनुसार समायोजित करता है, अतः इस यह इस प्रावस्था में बहुत कम वृद्धि देखने को मिलती है। प्रारंभिक या लैग अवस्था में क्या होता है कि इस समय में जो जीव होता है वो अपने आप को क्या करता है, वातावरण के अनुसार समायोजित कर लेता है कि जिस प्रकार से वातावरण है उसके अकॉर्डिंग वो अपने आप को ढाल लेता है। और इस प्रवस्था में क्या होती है, जब वो उसी में ढाल लेगा अपने आप को तो उसकी वृद्धि क्या होती है, बहुत कम होती है। जबकि दूसरी अवस्था मध्य प्रावस्था या त्वरण प्रावस्था, तो इस प्रवस्था में क्या होता है, इस प्रवस्था में भोजन की बहुतायत या अनुकूल परिस्थितियों में होने से समिष्ट में तीव्र वृद्धि देखने को मिलती है। इस कारण इसे चार घातांकी अवस्था भी कहते हैं। तो पहले में जो है वो व्यक्ति उसमें स्वयं को ढालता है, दूसरे में क्या करता है कि इसमें भोजन की बहुतायत होती है या इनके अनुकूल परिस्थिति, जब भाई इनके अनुकूल परिस्थिति रहेगा तो ये वृद्धि करेंगे, अपनी संख्या में वृद्धि करेंगे, इनको पर्याप्त भोजन मिल रहा है, किसी चीज़ की दिक्कत नहीं है, तो ये क्या करेंगे कि अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं, तो इसलिए इनकी वृद्धि इस समय में बहुत तीव्र गति से बढ़ती है, तो इस कारण इसे चार घातांकी अवस्था भी कहते हैं। अब देखिए अंतिम प्रवस्था या इसे स्थिर प्रवस्था कहते हैं।
तो इस अवस्था में पर्यावरणीय प्रतिरोधों के भोज, के बढ़ने, भोजन की कमी के कारण समष्टि की वृद्धि पुनः धीमे, पहले धीमी थी फिर तेज हुई और फिर किसी पर्यावरणीय प्रतिरोध यानी कि कोई ऐसा पर्यावरणीय घटना घटी जिसके कारण बढ़, पर्यावरणीय, सॉरी, पर्यावरणीय घटना बढ़ने से भोजन की कमी हुई, जिसके कारण समष्टि की वृद्धि पुनः क्या हो गई, धीमी हो गई। वह इसमें जन्म व मृत्यु दर दोनों लगभग क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं, इसलिए इस वृद्धि, इसकी वृद्धि दर क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है, वह साम्य अवस्था में आ जाती है। तो देखिए इसका वक्र चित्र बना हुआ है। तो सबसे पहले ये क्या है, ये देखिए समष्टि का आकार है, ये समष्टि का आकार है, ये समय है। और देखिए पहले प्रारंभिक अवस्था में पहले कम था, फिर त्वरण यानी मध्यावस्था में ये बढ़ा, फिर साम्यावस्था में जाकर के ये स्थित हो गया, बराबर मतलब रुक गया, बराबर हो गया, समान हो गया। तो इस तरीके से इसका वक्र बनता है। अब देखिए जे वक्र या ज्यामितीय वक्र क्या होता है, तो जब किसी समष्टि के असीमित संसाधन हो, जब सीमित हो तो यस वक्र, असीमित संसाधन हो तो जे वक्र, तो यह पर्यावरणीय प्रतिरोध ना हो तब समष्टि में निरंतर तीव्रता से वृद्धि होती है तथा इसके पश्चात एकदम रुक जाती है, क्योंकि अचानक से पर्यावरणीय गतिरोध अधिक प्रभावशाली हो जाते हैं। इस प्रकार की समष्टि वृद्धि प्रतिरूप में केवल दो अवस्थाएँ होती हैं। पहला प्रारंभिक या लैग प्रावस्था। तो जो प्रारंभिक या लैग प्रावस्था होती है, यह प्रावस्था समष्टि के जीवों के लिए पर्यावरण के साथ समायोजन के लिए होती है। इसमें दो अवस्थाएँ केवल होती हैं कि ये पहली प्रावस्था कि जीवों के लिए पर्यावरण के साथ समायोजन के लिए होती है, और दूसरी प्रावस्था क्या होती है कि इस प्रावस्था में समष्टि में तीव्र चार घातांकीय प्रावस्था, उसमें भी था ना चार घातांकीय मध्यावस्था को हम लोग बोलते थे, तो चार घातांकीय प्रवस्था में इस प्रवस्था में समष्टि में तीव्र गति से वृद्धि होती है। जैसे कि दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, जैसे दो से चार बनेंगे, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, बत्तीस से चौंसठ, ऐसे। तो इसका प्रमुख कारण है कि असीमित संसाधनों का होना व विपरीत पर्यावरणीय परिस्थितियों का अभाव है। परंतु समष्टि में वृद्धि के साथ ही भोजन व अन्य जीवन रक्षण आवश्यकताओं में क्या हो जाती है, कमी आ जाती है, जिससे वृद्धि शून्य हो जाती है तथा यह सामूहिक उपवासन या मृत्यु दर उत्पन्न करती है। तो इसका ग्राफ जो बनेगा, प्रारंभिक अवस्था में कम था, प्रारंभिक अवस्था में इसका ग्राफ कम था, फिर जब दूसरी अवस्था आई चार घातांकीय अवस्था तो उसमें बढ़ जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इसका जो ये वक्र है ये याद रखना है, ठीक है। आप इसका ग्राफ जरूर बनाएंगे, इम्पोर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है बी डी एन ए एवं जेड डी एन ए में अंतर बताइए। तो बी डी एन ए और जेड डी एन ए, तो बी डी एन ए ये इंपॉर्टेंट है आपका, आप इसको ज़रूर तैयार कीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है आपका बी डी एन ए और जेड डी एन ए। तो बी डी एन ए क्या होता है? ये दक्षिणावर्त कुंडलित होता है, जबकि जेड डी एन ए क्या होता है? वामावर्त कुंडलित होता है। बी डी एन ए में ए, मतलब बी दक्षिणावर्त कुंडलित होता है और जेड वामावर्त कुंडलित होता है। बी डी एन ए में क्षार युग्मों के मध्य की दूरी तीन दशमलव तीन छः होती है, जबकि जेड डी एन ए में क्षार युग्मों के मध्य की दूरी तीन दशमलव तीन छः से चार दशमलव एक तीन तक होती है। बी डी एन ए में क्षार युग्मों की संख्या कितनी होती है? दस होती है, जबकि जेड डी एन ए में क्षार युग्मों की संख्या बारह होती है। बी डी एन ए में कुंडलित का व्यास उन्नीस एंगस्ट्राम होता है, जबकि जेड डी एन ए में कुंडलित व्यास का व्यास अट्ठारह एंगस्ट्राम का होता है। प्रायः सभी कोशिकाओं में क्या होता है? बी डी एन ए उपस्थित होता है, जबकि ये जेड डी एन ए केवल कुछ ही कोशिकाओं में उपस्थित होता है। तो ये आपका चार या पाँच, ये पाँच अंतर है आपका, तीन नंबर का रहता है। अगला क्वेश्चन है कि त्रिशल्यन, देखिए यहाँ पर त्रिशल्यन क्या है, त्रिशल्यन क्या है, या यहाँ बिंदी रहेगा, त्रिशल्यन क्या है या कहाँ और कैसे संपन्न होता है, त्रिशल्यन में सम्मिलित न्यूक्लियाई का नाम बताइए। तो त्रिशल्यन की प्रक्रिया आवृतबीजी पादपों में होती है। तो आवृतबीजी पादपों में भ्रूणपोष में, आवृतबीजी पादपों के भ्रूणपोष में एक अगुणित नर युग्मक अगुणित अंड कोशिका से संयोजन करके पहले क्या करता है, द्विगुणित युग्मनज का निर्माण करता है कि जो भ्रूणपोष होता है उसमें एक अगुणित नर युग्मक अगुणित अंडकोशिका से पहले संयोजन करता है तो द्विगुणित युग्मनज का निर्माण करता है। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, संयुग्मन कहलाती है। तथा जब दूसरा नर युग्मक द्वितीयक ध्रुवीय केंद्रक के साथ मिलकर के त्रिगुणित, यानी दूसरा नर युग्मक द्वि यानी ध्रुवीय केंद्रक के साथ मिलता है तो दो और एक ये मिलकर के क्या बनाता है, त्रिगुणित प्राथमिक, त्रिगुणित के साथ मिलकर के त्रिगुणित प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक का क्या करता है, निर्माण करता है। तो यह प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, त्रिशल्यन, या इसे हम त्रिसमेकन कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार दोनों युग्मक निषेचन प्रक्रिया में भाग लेते हैं, यानी कि जो दोनों ध्रुवीय केंद्रक और जो आ, एक और होता है, दोनों केंद्रक क्या होते हैं, भाग लेते हैं। तो अर्थात निषेचन कितनी बार हुआ, दो बार हुआ, एक बार दो द्विनिषेचन और एक बार त्रिनिषेचन। तो द्विनिषेचन।
द्वि निषेचन दो बार होता है, इसलिए इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? द्विनिषेचन कहते हैं। अतः संयुग्मन तथा त्रिश्रमिकन दोनों क्या हैं? पहले स्थिति संयुग्मन कहलाती है और दूसरा त्रिसमयकन। हमने ऊपर गलती से द्विनिषेचन बोल दिया। तो पहला संयुग्मन होता है और तीसरा, दूसरा त्रिसमयकन होता है। तब जब दोनों ये मिलते हैं तो यही दोनों क्या कहलाते हैं? द्विनिषेचन के ही ये दोनों भाग होते हैं। इस क्रिया में कुल पाँच केंद्रक भाग लेते हैं और संयुग्मन के फलस्वरूप बना युग्मनज बना युग्मनज भ्रूण का क्या करता है? निर्माण करता है और त्रिसंलयन के पश्चात जो बना प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक होता है, वह भ्रूणपोष का निर्माण करता है। इसमें भोजन संग्रहित रहता है, जो भ्रूण के परिवर्धन के समय भ्रूण के पोषण में काम आता है। तो इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। त्रिशल्यन क्या है या कहाँ और कैसे संपन्न होता है, ठीक है? तो ये आज आपका लास्ट था। अब इसके आगे फिर छठवां, सतवां आपको कराया जाएगा, फिर आठवां, नौवां, ठीक है? तो आज के लिए इतना ही है आपका ये क्वेश्चन। और आप सभी M changer two point zero channel को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब, और जिसको ज़रूरी हो उसके तक ज़रूर शेयर कीजिए, और जो ना समझ आए उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।